हेलो मित्रों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि गर्भ में ज़्यादा हलचल लड़का करता है या लड़की करती है, गर्भ में हलचल कौन सबसे ज़्यादा करता है। और मैं आपको इसमें अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी बताऊंगी, क्योंकि मैं भी तीन बच्चों की माँ हूँ। देखिए दोस्तों, आज हम बात करते हैं कि गर्भ में जब बच्चा हलचल स्टार्ट करता है तो वो पाँचवा महीना के लास्ट से और शुरू के पाँचवें महीने के लास्ट में और पाँचवें महीने के कुछ बच्चे शुरू में भी हलचल करने लगते हैं। लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं है कि सारे बच्चे पाँच महीने में ही हलचल करते हैं। कई कई बच्चे चौथे मंथ से ही हलचल करना शुरू कर देते हैं। लेकिन आप लोग क्या करती हैं कि बहुत सारे video को देखकर परेशान होने लगती हैं और ये समझने लगती हैं कि मेरा बच्चा क्यों नहीं हलचल कर रहा है, क्या उसके अंदर कुछ मतलब कमज़ोरी है, क्या है, कुछ हो गया है। तो ऐसा कुछ नहीं है मित्रों, आप परेशान बिल्कुल भी ना हो, आप बिल्कुल भी ऐसा ना करें कि इनकी video उनकी video देख के परेशान हो जाए। देखिए दोस्तों, यूट्यूब पे सारे लोग video बनाते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे ही झूठ मूठ का video बना देते हैं। मेरे चैनल का उद्देश्य लड़का और लड़की में फ़र्क करना बिल्कुल भी नहीं है। तो आप इसे अपने मतलब जो मैं आपको समझा रही हूँ, जो आपको बता रही हूँ, उसको आप केवल एक केवल इस बात को आप अपने मन की जिज्ञासा को शांत करने के लिए ही रखें। तो देखिए मित्रों, आज मैं इस video के माध्यम से आपको ये बताती हूँ कि और थोड़ा आपके जो आँखों पे पट्टी बंधी हुई है उसको मैं खोलने की कोशिश करती हूँ। तो देखिए मित्रों, बच्चों की हलचल उसके वज़न पर भी निर्भर करता है कि आपके शिशु का वज़न कितना है। अगर आपका शिशु हेल्दी है तो जल्दी हलचल करना शुरू कर देता है। अगर वहीं दूसरी बात है कि अगर आपका शिशु जो है हेल्दी नहीं है, यानी कमज़ोर है, तो आप खुद सोचिए कि वो हलचल कैसे शुरू करेगा। हलचल तो बिल्कुल भी नहीं करेगा, क्योंकि उसको अपना हाथ पैर हिलाने के लिए, उसको इस, उसकी बॉडी को मूवमेंट करने के लिए उसके पास ताकत चाहिए, जो कि उसके पास ताकत थी नहीं है, तो कैसे हलचल करेगा। उसके बाद दूसरी बात है कि आपके शिशु के मूड के ऊपर भी ये निर्भर करता है कि आपका शिशु कितना एक्टिव है और कितना आलसी है। अगर थोड़ा सा अगर आपका शिशु आलसी है तो मूवमेंट नहीं करेगा, वो देर से मूवमेंट करेगा। जनाब आपके गर्भ में पड़े पड़े सोए रहते हैं और उनको हलचल करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है जना, जनाब को। और आप माँ हैं, आप बेवजह फिजूल का परेशान होती हैं तो वो हलचल नहीं करेगा। और थोड़ा एक्टिव है तो वो जल्दी से हलचल करना शुरू कर देगा। और जब जो जनाब हैं आपके घर में पड़े हैं, वो जब बाहर आएंगे तो इतना हलचल करेंगे, इतना हलचल करेंगे कि आप संभालते संभालते थक जाएंगे। और मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो जब मेरी लड़की मतलब होने वाली थी तो चौथे महीने से ही हलचल करना शुरू कर देती, दिन रात एक्टिव रहती थी। वहीं पे जब मेरा बेटा होने वाला था तो वो पाँच महीने के लास्ट और सिक्स महीने मतलब छः महीने के शुरुआत में हलचल करना शुरू कर किया था और अब देखिए कितना बदमाशी करता है वो। तो ये तुक्का है मित्रों, आप अपने इसको जेंडर से ना जोड़े, क्योंकि इस चीज़ को मैंने खुद महसूस किया है, इसलिए इसको जेंडर से ना जोड़े, क्योंकि इसका साइंटिफिक कोई प्रमाण नहीं है मित्रों। ये केवल एक तुक्का है और मिथ्य है, तो इस बात को मिथ्य ही रहने दीजिए, जो मिथ्य है उसको मिथ्य रहने दीजिए। हाँ, ये तुक्का है, किसी का सच हो जाता है तो किसी का गलत हो जाता है, तो आप इन सब चीज़ों को ख्याल ना करें। और बेटा बेटी में आज के जो युग है, जो ज़माना है, उसमें कोई फ़र्क नहीं है। जो काम बेटा करता है वो बेटी भी कर सकती है, तो आप बेटा और बेटी में कोई अंतर ना समझें। आप केवल ये देखें कि आपका बेबी हेल्दी आपके पास आए। तो I hope कि मैं जो आपको समझाना चाहती थी आपको थोड़ा बहुत समझा दिया और आपके आंखों की पट्टी थोड़ा बहुत खुल गई होगी। तो मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे चैनल को like, share, share, subscribe, comment करना बिल्कुल भी ना भूलें। और लाइक और कमेंट का पैसा नहीं मिल लगता है दोस्तों, तो इसमें कंजूसी बिल्कुल भी ना करें। और आपका जो भी कमेंट है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, आपका जो सवाल है सवालों का जवाब ज़रूर मिलेगा। मिलते हैं अगले video में। Thank you for watching, धन्यवाद, गॉड ब्लेस यू. आप अपना और अपने बेबी का ख्याल रखें।